Hello friends, welcome back my YouTube channel MS Maths. In this video we are going to discuss about the Gauss Seidel method. Gauss Seidel method का अगर आपको कॉन्सेप्ट समझना है तो आप हमारे न्यूमेरिकल एनालिसिस की प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं, जहाँ पर हमने गॉस सीडल मेथड को पूरा अच्छे से एक्सप्लेन किया है। तो आपको पहले कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए, फिर उसके बाद में ही आप Python कोड तक की ओर बढ़ेंगे ताकि आपको पूरा कॉन्सेप्ट अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो बेसिकली यहाँ पर हम बात करने वाले हैं Gauss elimination sorry Gauss Seidel method के बारे में। ये एक आइटरेटिव मेथड होता है। तो अब इसको कैसे परफॉर्म करते हैं, मैं एक बार आपको इसको थोड़ा आपको जनरल आइडिया इसका दे देता हूँ। तो बेसिकली यहाँ पर हम क्या करते हैं, हमारे पास में इक्वेशंस होती है, जैसे A one one X one plus A one two X ले लेता हूँ मैं यहाँ पे वाई और A one three Z is equals to B one. मैं यहाँ पे आइटरेटिव स्कीम बना रहा हूँ एक, एक थ्री क्रॉस थ्री मैट्रिक्स के लिए, और यहाँ पर आ जाएगा A two one X plus A two two Y plus A two three Z is equals to B two, A three one X plus A three two Y plus A three three Z is equals to B three हो जाएगा। तो बेसिकली ये आपके पास में वैल्यूज है। अब इससे अगर आपको x का, x का वैल्यू फाइंड करना है तो x का वैल्यू कैसे फाइंड करेंगे, इन दोनों वैल्यूज को b में से लेस कर देंगे, तो b one minus of A one two Y minus of A one three Z हो जाएगा। ये n प्लस वन हो जाएगा और ये n n हो जाएंगे, ठीक है, ये चीज ध्यान रखना। तो basically X N Y N Z N जो है उनके वैल्यूज हम इनिशियल गैस में जीरो जीरो लेंगे। तो फर्स्ट आइटरेशन में ये जीरो हो जाएगा। और एक बात ध्यान रखना, यहाँ पर हम ए वन वन का इसके अंदर क्या करेंगे, डिवाइड कर देंगे, तो ए वन वन क्या हो जाएगा, पूरा इसके अंदर डिवाइड हो जाएगा। तो जो जनरल आइटरेशन इसका बन रहा है वो क्या बन रहा है कि जो आपके पास में X I X N plus one आ रहे हैं, एक्स आईज आ रहे हैं, वो क्या आ रहा है basically A diagonal element A I I, ठीक है, नमपाई एरे के अंदर हम इसको इस टाइप से लिख सकते हैं, और बी आई, जितने भी बी आई है minus of A I J, क्या आ रहा है यहाँ से A I J into X A I J into X I, okay, minus A I J और जो भी वैल्यूज आ रही है और इंटू एक्स आई। तो ऐसा कुछ जनरल टर्म इसका बन रहा है। मतलब क्या हो रहा है, हम इसको अलग सॉल्व कर सकते हैं कंडीशन लगा करके कि जब आई और जे नॉट इक्वल्स टू, मतलब डायगोनल एलिमेंट के अलावा जो ये डायगोनल एलिमेंट्स, इनके अलावा जो सारे ये एलिमेंट्स हैं इनको आप बी आईज में से लेस करेंगे हर बार मल्टीप्लाई करके, फिर उसके अंदर डायगोनल एलिमेंट का डिवाइड कर देंगे तो आपको Gauss elimination sorry Gauss Seidel method का आइटरेटिव स्कीम मिल जाएगा। तो जस्ट यही इसका कॉन्सेप्ट है। आई होप आपको अच्छे से यहाँ पे क्लियर हुआ होगा, अदरवाइज आप हमारा वीडियो देख सकते हैं जिसमें हमने पूरा उसके बारे में डिस्कस किया। तो हमने क्या किया, सबसे पहले तो एनपी डॉट एरे यहाँ पे ले लिया, दो नमपाई एरे ले लिया जिसके अंदर हमने ए कोफिशिएंट मैट्रिक्स ले लिया और बी जो है वो राइट हैंड साइड है इसके, ठीक है। जैसे two X plus Y, two X plus Y plus Z is equal to five, ये एक इक्वेशन हो गया। डाटा टाइप हमने यहाँ पे float N P dot sixty four लिया है ताकि हम वैल्यूज को राउंड ऑफ नहीं करें, और इनिशियल गैस हमने यहाँ पर जीरो जीरो ले लिया, ठीक है। अब हम आइटरेशन परफॉर्म करने वाले हैं जीरो टू ट्वेंटी, ट्वेंटी तो आइटरेशन परफॉर्म करेंगे तो for K in range zero to twenty and for I in range ये हम कर रहे हैं हर एक बी आई को पिक करने के लिए। बी आई पिक कर बी आई कहां से कहां तक पिक करेंगे, जीरो से लेके len of a, len of a कितना है, थ्री है, तो जीरो से लेके थ्री मतलब जीरो वन टू, तीन वैल्यूज वहां से पिक होगी। तो पी को हमने यहाँ पर बी आई कंसिडर कर लिया। अब हम यहाँ पर रेंज लगा रहे हैं फॉर जे, ये किसके लिए, ए आई प्रिंट करने के लिए, ये है बी आई पिक करने के लिए और ये ए आई पिक करने के लिए। और यहाँ पर हमने क्या कर दिया, एक कंडीशन लगा दी कि जब I not equals to J है, it means diagonal element नहीं है, सिंपल जो एलिमेंट है उनको हम लेंगे और क्या करेंगे, हर एक पी में से, पी मींस बी आई, हर एक बी आई में से क्या करेंगे, हर बार उसको एक्स से मल्टीप्लाई करके, एक्स मींस जो वेरिएबल है उससे मल्टीप्लाई करके हम उसमें से लेस कर देंगे। तो X J means X one, X two, X three है, एक्स वाई जेड जो भी है उससे मल्टीप्लाई करके हम उसमें से लेस कर देंगे। और ये इनिशियल में ये एक्स जे जो होगा वो जीरो हो जाएगा, क्योंकि हम यहाँ पर एनपी क्या ले रहे हैं, जीरो ले रहे हैं फॉर इनिशियल केस, ठीक है। और X I is equals to क्या हो जाएगा, लास्ट में जो वैल्यूज आएंगी पी की उसके अंदर हम डायगोनल एलिमेंट का डिवाइड कर देंगे तो वो एक्स आई हो जाएगा। इसको हम प्रिंट करेंगे तो आप देख सकते हैं ट्वेंटी आइट्रेशन करने पे ये आपको वैल्यूज मिल रही है इस टाइप से, और इसका वैल्यू यहाँ पर वन टू वन मिल रहा है। ओके, आई होप आपको पूरा टॉपिक जो है वो अच्छे से क्लियर हुआ होगा। So thanks for watching my video, keep watching MS Maths and इसी टाइप के फॉर मोर वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you, bye bye.